श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं।
राधे राधे, जय माता दी, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Roj kya karu में। दर्शकों आज आपको इस वीडियो में बहुत ही सुंदर और सरल सा उपाय बताने जा रही हूँ। यह उपाय आपको लक्ष्मी प्राप्ति के लिए करना है। यदि आपके घर में माता लक्ष्मी का अस्थायी रूप से वास नहीं हो रहा है तो आप इस उपाय को जरूर करिएगा। इस उपाय से आपके घर में माता लक्ष्मी का अस्थायी रूप से वास होगा। माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए शुक्रवार का दिन बड़ा विशेष होता है, तो शुक्रवार के दिन आप इस उपाय को करिएगा। उपाय में आपको दर्शकों थोड़ा सा गुड़ लेना है, साथ में आपको हल्दी लेनी है, पिसी हुई हल्दी, और उसके साथ आपको थोड़ा सा शहद लेना है। इन तीनों चीज़ों को आप लेकर नहा धोकर स्वच्छ होने के बाद पूजा स्थल पर बैठ जाइएगा। गुड़, शहद और हल्दी को आप मिक्स कर लीजिएगा। मिक्स करने के बाद एक चंदन की तरह आप इसे बना लीजिएगा। बनाने के बाद दर्शकों पूजा स्थल पर बैठ के माता लक्ष्मी जी के चरणों में आप इसे समर्पित कर दीजिएगा। उसके बाद वहाँ से जब आप उठे तो इसी चंदन को आप उठा के अपने घर के मुख्य द्वार पर लेके चले जाइएगा। घर का मुख्य द्वार साफ सुथरा होना चाहिए। उस घर के मुख्य द्वार पर ऊपर की तरह दीवार में दोनों तरफ आप एक एक स्वास्तिक बना दीजिएगा। दोनों तरफ आपको स्वास्तिक बनाना है, घर के दीवार पर ऊपर की तरफ आप बनाइएगा। यह उपाय आप नवरात्रि के शुक्रवार से करिएगा। बन सके तो 11 शुक्रवार, 21 शुक्रवार या दर्शकों 7 शुक्रवार ही इस उपाय को आप करेंगे तो आपके कार्यों में सफलता जरूर मिलेगी। जब भी आप इस उपाय को करिएगा तो रिद्धि और सिद्धि माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए आप इस उपाय को करिएगा। जब आप अपने घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बना लिए हों तो वहाँ से आप जो चंदन आप लिए हैं उसे लेके आइएगा अपने पूजा स्थल पर, और अपने पूजा स्थल के आप पूजा स्थल पर भी एक स्वास्तिक बना दीजिएगा। दर्शकों मात्र इतना सा ही उपाय आपको करना है। इस उपाय से आपके घर में माता लक्ष्मी का अस्थायी रूप से वास होगा। जो भी हम आपको उपाय बताते हैं पूजनीय पंडित जी की कथा सुनकर ही हम आपको समझाने का पूरा प्रयास करते हैं। तो चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, जय माता दी, राधे राधे जरूर लिखें।